इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Sett Dey Conium Maculatum Dilution vertigo में एक बहुत ही उपयोगी उपाय है, जो लेटने और बिस्तर पर करवट बदलने पर, खासकर बाईं ओर बढ़ने पर बदतर हो जाता है। ये शरीर की कमजोरी के लिए उपयोगी है। यह आंखों की संवेदनशीलता और आंखों से पानी आने की समस्या से संबंधित है। यह मल त्यागने के बाद होने वाली कमजोरी से राहत दिलाता है। ये बाधित मूत्र प्रवाह के मामले में भी मदद करता है और बूढ़े पुरुषों में मूत्र के टपकने की समस्या से निपट सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, चक्कर आने पर, जो लेटने पर और बिस्तर पर करवट बदलने पर, विशेषकर बाईं ओर मुड़ने पर बदतर हो जाता है, इसके लिए प्रभावी उपाय। दो, कंपकंपी के साथ आने वाली शरीर की कमजोरी के लिए उपयोगी। तीन, आंखों की संवेदनशीलता से निपटने में सहायता करता है और आंखों से पानी आने से रोकता है। चार, मल त्यागने के बाद होने वाली कमजोरी के मामले में सहायक। पाँच, बाधित मूत्र प्रवाह से जुड़ी स्थितियों के लिए फायदेमंद।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।